Hello student, welcome to my channel. आज हम देखेंगे classification of underground cable. Last class में हमने इसका मीन्स सारी लेयर्स को देखा था कि Undergroundcable क्या होती हैं और serving, arbouring, bedding, lead sheath, conductor क्या है, पेपर इंसुलेशन क्या है। आज हम इसको देखते हैं कि इसके क्लासिफिकेशन क्या क्या है। ओके, सो स्टार्ट करते हैं। तो इलेक्ट्रिकल केबल जो है तो बेसिकली तीन टाइप से होती हैं। इनका क्लासिफिकेशन जो है तो थ्री टाइप से होता है। पहला on the basis of voltage, then on the basis of construction and then on the basis of insulating materials. तो एक एक करके इसको देखते हैं कि क्या है। तो अगर वोल्टेज के बेसिस में बात करें तो जो आपकी केबल होती हैं तो पहला है इसमें low tension cable जो कि वन किलो वोल्ट तक आपका हैंडल कर सकती हैं वोल्टेज। एंड then जो high tension cable है वो आपकी 11 केवी तक हैंडल कर सकती है। And then super tension cable है जो तो वो अप टू 33 केवी तक हैंडल कर सकती है। Then extra high tension cable है जो वो 33 to 66 and then extra super voltage cable जो है तो वो 132 केवी से ज़्यादा के लिए यूज होती है। ओके, तो लो टेंशन हुई यहाँ पे और high tension, then super tension, extra high tension और extra super voltage cable. तो ये पांच टाइप से केबल हो गई। तो नेक्स्ट देखते हैं on the basis of their construction. अगर कंस्ट्रक्शन की बात करें तो जो belted cable है आपकी तो वो अप टू 22 केवी तक यूज होती है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो जो low tension cable है और high tension cable है तो ये दोनों आपके और प्लस सुपर टेंशन ये जो 22 केवी तक है जो यूज होती है तो वो belted cable के अंतर्गत आएगा। एंड then जो screened cable है तो वो 22 से लेके 66 तक है, मीन्स सुपर टेंशन और एक्स्ट्रा हाई टेंशन ये दोनों आपकी screened cable में आएंगी। एंड then जो लास्ट वाली है प्रेशर केबल तो वो आपकी आएगी extra super tension cable में आएगी। ओके, तो <clears throat> देखते हैं इसको belted cable क्या है पहले। तो जो belted cable है तो अप टू 22 केवी तक है। इसमें जो कोर है इसका तो बेसिकली इसमें इम्प्रेग्नेटेड पेपर लगा दिया जाता है कोर के ऊपर, और जो गैप्स होते हैं तीनों कोर के बीच में उनको फाइब्रस मटेरियल से भर दिया जाता है। Then paper belt is covered with lead sheath to protect cable from ingress of moisture. जो पेपर बेल्ट है उसको आप लेड शीथ से कवर कर देते हो जिससे कि मॉइस्चर नहीं होता है। ओके, Then the lead sheath also gives mechanical strength to cable. ये जो लेड शीथ है तो उसको मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है, मीन्स इसमें कंप्रेशन नहीं आएगा आपका और टूटेगी नहीं, थोड़ा सा मीन्स मजबूती रहेगी केबल में, तो इसलिए लेड शीथ दिया जाता है। Okay, and then belted cable जो होती है आपकी, तो वो लो और मीडियम वोल्टेज के लिए सूटेबल होती है। अगर ज़्यादा हाई वोल्टेज हुआ तो फिर ये काम नहीं करेगी, इसमें लीकेज वगैरह का इशू आने लगता है। ओके, तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस डेवलप होता है, एक्चुअली जब आप लो वोल्टेज देते हो तो जो इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस डेवलप होता है वो रेडियल होता है, बट हाई वोल्टेज में जो इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस डेवलप होता है वो टेंजेंशियल होता है। तो ये रेडियल और टेंजेंशियल पहले समझ लेते हैं क्या है। तो अगर आप देखोगे यहाँ पे टेंजेंशियल, तो जो थिन सिलेंडर होता है तो वहाँ पे टेंजेंशियल स्ट्रेस जो होता है तो यूनिफॉर्म होता है। ओके, बट जो थिक सिलेंडर है तो वहाँ पे टेंजेंशियल स्ट्रेस आपका इनर सरफेस पे ज़्यादा होता है। यहाँ पे आप देख रहे हो जो टेंजेंशियल स्ट्रेस है तो इनर सरफेस पे ज़्यादा है और बाहर बाहर जैसे आप जाते जा रहे हो तो यहाँ पे स्ट्रेस कम हो गया है। ओके, और जो रेडियल स्ट्रेस होता है तो थिन सिलेंडर में नेग्लेक्ट होता है, लगभग ना के बराबर होता है, और जो थिक सिलेंडर होता है तो उसमें थोड़ा सा ज़्यादा होता है। एक्चुअली रेडियल जो होता है तो किसी पर्टिकुलर पॉइंट से आउटर जाना, तो ये हुआ रेडियल, ठीक है। और टेंजेंशियल मतलब उसके सरफेस से होकर जाना, तो वो टेंजेंशियल होएगा आपका। जैसे अगर ये मैग्नीट्यूड है आपका तो ये मीन्स अगर मैं कंडक्टर की बात करूँ, अगर ऐसे एक कंडक्टर ले लूँ तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट होगा वो टेंजेंशियल होगा और ये नॉर्मल होगा। ओके, तो टेंजेंशियल स्ट्रेस इधर पे अगर इस एक लेयर की बात करें इस पॉइंट पे, तो जो इनर सरफेस है वहाँ पे ज़्यादा होगा, आउटर पे कम होगा। ओके, तो यहाँ पे जब आप हाई वोल्टेज प्रोवाइड करते हो belted cable में, तो इसमें क्या होता है कि टेंजेंशियल स्ट्रेस डेवलप हो जाता है, और ये टेंजेंशियल स्ट्रेस आपका क्या करता है कि लीकेज करंट स्टार्ट हो जाता है, और लीकेज करंट आ गया इट मीन्स कि वो आपका जो भी इंसुलेटिंग मटेरियल आपने यूज किया है तो वो हीट हो जाएगा, ठीक है, और हीट हो जाएगा तो केबल आपकी ब्रेक हो सकती है। तो ये हाई वोल्टेज के लिए यूज नहीं की जाती है। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे screened cable. जो screened cable है तो वो 22 से लेके 33 केवी तक यूज होती है, बट स्पेशल केस में 66 केवी तक यूज की जाती है। इसके अंदर दो पार्ट है, पहला एच टाइप केबल्स है and second S L cables है। तो जो h type cable है इसको देखते हैं। तो h type cable basically यहाँ पे पेपर बेल्ट नहीं यूज होता है, ये इसका डायग्राम है। यहाँ पे जो पेपर बेल्ट लगा हुआ था वहाँ पे, वो यहाँ पे नहीं यूज होता, उसकी जगह पे यहाँ पे आप कंडक्टिंग बेल्ट यूज करते हो, ठीक है। और each conductor in this case is insulated with impregnated paper. ये जो तीनों कंडक्टर हैं यहाँ पे, तो ये इम्प्रेग्नेटेड पेपर से सेपरेट रहते हैं, ठीक है। उसके ऊपर कंडक्टर के ऊपर आपने इम्प्रेग्नेटेड पेपर लगाया, उसके ऊपर आप यहाँ पे क्या प्रोवाइड करते हो, मेटेलिक स्क्रीन प्रोवाइड कर देते हो, ठीक है। जो मेटेलिक स्क्रीन है वो बेसिकली एल्यूमिनियम फॉइल होती है। मीन्स आप कंडक्टर लिए, उसके ऊपर पेपर इंसुलेशन लगाए, फिर उसके ऊपर आपने एल्यूमिनियम फॉइल लगा दिया, फिर इन तीनों को एक साथ कंडक्टिंग बेल्ट के थ्रू रैप कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद आपकी लेड शीथ और बेडिंग, आर्मरिंग और आउटर शीथ, ये सब कुछ रहेगी, ठीक है। तो इस केबल में क्या होता है कि in these cable each core is in electrical contact with lead sheet. जो कोर है आपका, तो इलेक्ट्रिकल कॉन्टैक्ट होगा उसका लेड शीट के साथ, ठीक है, और मेटेलिक शीट के साथ, दोनों के साथ रहेगा एक्चुअली, क्योंकि कंडक्टिंग बेल्ट आपने यहीं पे अप्लाई कर दिया है, तो इन दोनों का इलेक्ट्रिकल कॉन्टैक्ट हो जाएगा, जिससे कि क्या होगा, यहाँ पे जो अर्थ पोटेंशियल होता है, अर्थ पोटेंशियल में बेसिकली मीन्स जो लार्ज करंट जो फ्लो होता है तो वो अर्थ में चला जाता है, ठीक है, तो वो अर्थ पोटेंशियल कहलाता है। तो ये अगर अर्थ पोटेंशियल अगर हो जाएगा यहाँ पे, मीन्स लार्ज करंट जो है तो वो अर्थ में फ्लो हो जाएगा, जि-, जि-, जिसकी वजह से यहाँ पे जो इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस डेवलप होगा तो वो रेडियल होगा। जो भी करंट यहाँ पे मीन्स आ रहा है तो वो आउटर साइड में जा रहा है, तभी तो अर्थ में पहुँचेगा ना, तो आउटर साइड में जा रहा है, इट मीन्स वो रेडियल इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस यहाँ पे डेवलप हो रहा है, जिससे कि डाइलेक्ट्रिक लॉस कम होएगा, और dielectric loss basically means power loss, तो पावर लॉस यहाँ पे कम होगा। तो अगर पावर लॉस कम होएगा तो मीन्स यहाँ पे क्या होगा, आपका जो मेटेलिक स्क्रीन है तो increase the heat dissipation capacity, तो मेटेलिक स्क्रीन जो है तो वो हीट डिसिपेशन कैपेसिटी उसकी इंक्रीज़ हो जाएगी उसकी वजह से, ठीक है, और शीथ का लॉस कम होएगा। मीन्स जो करंट है जब वो पास होएगा तो अगर जो भी आपने उसके ऊपर पे जो शीथ लगा रखा है तो अगर करंट बेसिकली लाइट और हीट के फॉर्म में है तो अगर ज़्यादा करंट फ्लो होएगा तो आपका कंडक्टर ज़्यादा गर्म होएगा, बट शीथ जो है आपकी तो वो अच्छी क्वालिटी की आपने यूज की है तो उससे जो वो शीथ है तो वो गर्म नहीं हो पाएगी, तो गर्म नहीं होएगी तो मीन्स करंट आपका जो भी है तो वो लीक नहीं होएगा यहाँ पे। ये खास बात है इसमें।
ओके, तो नेक्स्ट देखते हैं S L type cable. S L type cable जो है आपकी, तो इसमें each core is insulated by a separate lead sheath. जो कोर है इसमें तो वो एक लेड शीथ इसमें लगा दी गई है ऊपर से। इंसुलेटेड आप इम्प्रेग्नेटेड पेपर तो लगाओगे ही, उसके बाद आप लेड शीथ यहाँ पे प्रोवाइड कर दोगे, ठीक है। वहाँ पे क्या था, इसमें एल्यूमिनियम फॉइल से आप रैप कर दिए थे, फिर उसके ऊपर आप क्या किए थे, कंडक्टिंग बेल्ट लगा दिए थे। यहाँ पे कंडक्टर के ऊपर आप इम्प्रेग्नेटेड पेपर लगाए, उसके बाद आपने लेड शीट दे दी और इन तीनों को लेड शीट से मीन्स तीनों कंडक्टर को इंडिविजुअली लेड शीट से आप रैप कर दिए। उसके बाद तीनों को एक साथ आपने कॉटन टेप लगा दिया यहाँ पे ऊपर से, ठीक है। तो और उसके बाद बाकी जो बेडिंग, आर्मरिंग और आउटर शीथ है वो तो रहेगी जैसे पहले थी। और इसके कुछ एडवांटेज हैं इस केबल के, ठीक है। यहाँ पे जो कॉमन लेड शीथ आप नहीं लगाए हो, इससे क्या होगा कि फ्लेक्सिबिलिटी आ जाएगी उसमें, मीन्स केबल में, है ना। और जो आपने हर कोर में लेड शीथ लगाई है उससे क्या है कि हीट डिसिपेशन जो है वायर का वो इंक्रीज़ हो जाएगा। और यहाँ पे भी वही इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस जो है तो रेडियल होगा इन नेचर, है ना। फिर नेक्स्ट जो सेपरेट शीथ जो आपने लगाई है तो कोर टू कोर ब्रेकडाउन भी यहाँ पे नहीं होएगा। और आप जो शीथ लगाए हो तो उसकी वजह से बेंडिंग थोड़ा सा ईजी हो जाती है, मीन्स आप उसका इंस्टॉलेशन ईजिली कर पाओगे, है ना। बस यहाँ पे एक जो डिसएडवांटेज है वो ये कि जो भी आपने लेड शीथ लगाई है तो वो एच केबल के कंपैरिजन में थोड़ा थिन है, बस ये एक इसका मेन डिसएडवांटेज है। तो नेक्स्ट देखते हैं इसमें प्रेशर केबल। तो आपका दो केबल हो गई, है ना। नेक्स्ट थर्ड है इसमें प्रेशर केबल। तो प्रेशर केबल जो है तो वो 66 किलो वोल्ट से ऊपर के लिए यूज की जाती है, है ना। यहाँ पे जो है तो वॉइड फॉर्मेशन एक्चुअली जो होता है तो वो मीन्स रिड्यूस हो जाता है। वॉइड फॉर्मेशन मीन्स होता है कि स्मॉल पॉकेट्स ऑफ एयर और गैस जो भी जगह छूटी रह जाती है, जैसे यहाँ पे अगर आप केबल की बात करो तो यहाँ पे कुछ जगह छूटी है तीनों कंडक्टर के आसपास, यहाँ पे ये इस पॉइंट पे और इस पॉइंट पे यहाँ पे जो जगह छूटी है इसको फिल करने के लिए फिर ये प्रेशर केबल यूज की जाती है, है ना। तो अगर जैसे मीन्स अगर एयर या गैस आ गई तो उससे क्या होगा, केबल या तो कहीं से एक्सपेंड हो जाएगा या तो कहीं से कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा, मीन्स सिकुड़ जाएगा, है ना। तो ये प्रॉब्लम रहती है इसमें। तो आप अगर उस, उसमें ऑयल या गैस फिल कर देते हो तो ये चीज़ नहीं होता, मीन्स वॉइड फॉर्मेशन नहीं होता है। तो यहाँ पे दो टाइप से हैं केबल। पहला है oil filled cable. जो oil filled cable है तो उसमें आप ऑयल हाई प्रेशर में भर देते हो उसके अंदर, केबल के अंदर पे, ठीक है। और देखते हैं इसको आगे।
बस इसमें एक चीज़ ये है कि आप ऑयल फिल कर देते हो तो उसको मीन्स प्रेशर को हर टाइम चेक करने के लिए आप जितनी भी डिस्टेंस के लिए इसको यूज कर रहे हो इस केबल को, तो आपको वहाँ पे मीन्स ये मेज़र करने के लिए, जैसे कि यहाँ पे मेंशन किया है मैंने कि pressure is maintained in the cable by connecting oil channel to the tank which are placed at suitable distance along the path. तो आप यहाँ पे मीन्स ऑयल चैनल जो है तो एक टैंक वहाँ पे प्लेस करते हो हर डिस्टेंस पे, जो चेक करता रहता है कि प्रेशर कम तो नहीं है या ज़्यादा तो नहीं है। तो आपको हर पर्टिकुलर डिस्टेंस पे वो लगाना पड़ता है प्रेशर मेज़र करने के लिए। तो ये थोड़ा सा अनकंफर्टेबल टाइप सा होगा, थोड़ा सा इसमें मीन्स मेंटेनेंस ज़्यादा हो जाएगा, बस यही इसकी मेन प्रॉब्लम है। अच्छा, और दूसरी जो प्रॉब्लम है तो ऑयल लीकेज, अगर ऑयल लीकेज हो गया तो उसमें भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे भी वही कंडक्टर है, उसके ऊपर पेपर इंसुलेशन है, फिर ऑयल चैनल है। तो जैसे कि यहाँ पे ये ऑयल डक्ट आपको दिख रहा है इस सेकंड वाली इमेज में, तो ऑयल डक्ट में आप ऑयल भर देते हो और ये जितना भी मीन्स छूटा हुआ पोर्शन है सब जगह ऑयल भर जाता है। तो और वो हाई प्रेशर ऑयल एक्चुअली भरा रहता है। इसमें जो आपका ये जो वोल्टेज है 66 से लेके 230 केवी है, तो वो पर सेंटीमीटर पे इतना मीन्स वोल्ट डेवलप करता है, ठीक है। और यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि automatic signalling unit are use to indicate the fall in pressure in any cable core. जो सिग्नलिंग है वही मतलब उसको चेक करने के लिए, प्रेशर चेक करने के लिए आप हर पॉइंट पे लगा देते हो, जिससे कि आप इसको ज़्यादा डिस्टेंस के लिए नहीं यूज कर सकते हो। ये प्रॉब्लम है यहाँ पे, है ना, जिससे कि इनिशियल कॉस्ट इसकी है तो वो ज़्यादा हो जाएगी। नेक्स्ट देखते हैं गैस प्रेशर केबल। जो गैस प्रेशर केबल है तो उसमें आप ऑयल की जगह आप गैस फिल कर दोगे। यहाँ पे बेसिकली वैसे नाइट्रोजन गैस यूज की जाती है हाई प्रेशर में, और जो प्रेशर होता है तो 12 टू 15 एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है। और इस हाई प्रेशर से क्या होता है कि रेडियल कंप्रेशन हो जाता है, जो भी आपने कंडक्टर लगा रखा है तो उसका रेडियल कंप्रेशन हो जाएगा, ठीक है। और कंप्रेशन हो जाएगा जिससे कि मीन्स वो एक वहाँ पे जो वॉइड फॉर्मेशन होगा तो वो नहीं हो पाएगा एक्चुअली अब, है ना। मीन्स जो पॉकेट्स ऑफ एयर या गैस हैं तो वो नहीं आ पाएंगे अब, और ना तो केबल एक्सपेंड होएगी ना कॉन्ट्रैक्ट होएगी। तो इसका शेप कुछ ऐसा हो जाएगा, ट्रायंगुलर शेप हो जाएगा। तो अगर ट्रायंगुलर शेप हो गया तो इसको स्टील पाइप के अंदर पे इंस्टॉल करते हैं और वहीं पे गैस आप फिल कर देते हो वायर के अंदर ही एक्चुअली। और फिर उसके बाद इसको स्टील पाइप के अंदर आप इंसर्ट कर देते हो और पाइप में भी गैस फिल कर देते हो, ओके। तो ये था ऑल अबाउट आपका केबल। और नेक्स्ट एक और बचा है जो on the basis of insulating material. तो इंसुलेटिंग मटेरियल के बेसिस में भी वायर केबल का क्लासिफिकेशन है। जैसे कि पहला है यहाँ पे cotton covered cable, means cable के ऊपर आपने कॉटन की लेयर लगा दी है, ठीक है। तो कॉटन मीन्स ये सिंथेटिक कॉटन है, आप इसकी लेयर लगा दिए हो, है ना। और नेक्स्ट है सिल्क कोटेड, आप उसके ऊपर सिल्क लगा दी। जैसे जो घर में प्रेस वगैरह होते हैं तो उसके ऊपर ऐसी ही लेयर देखने को मिलती है, जो प्रेस की वायर होती है उसके ऊपर ऐसा इंसुलेशन लगा होता है। और नेक्स्ट है asbestos covered cable. Asbestos means एक हार्ड प्लास्टिक टाइप सा होता है जो बैटरी वगैरह में यूज होता है, जो घरों में जैसे इन्वर्टर के साथ जो बैटरी लगी होती है तो अंदर पे जो प्लास्टिक होता है वो एस्बेस्टास मटेरियल का होता है। ओके, तो यहाँ पे एस्बेस्टास लगा है आपका कंडक्टर के जस्ट ऊपर एस्बेस्टास है, उसके ऊपर रबर वगैरह है या फिर सेल कोट कर दो, कुछ भी कर दो तो ये आपका एस्बेस्टास कवर्ड केबल है। और नेक्स्ट है PVC coated cable. PVC coated cable वो है जो आपके घरों में यूज की जाती है। तो यहाँ पे मीन्स कंडक्टर के जस्ट ऊपर एक पीवीसी की लेयर होती है। तो ये आपका हुआ इंसुलेटिंग मटेरियल के बेसिस में क्लासिफिकेशन। तो ये था आपका classes classification of cables. Okay, thank you.